राजनीति के मंच से घर के आंगन में मुलायम की दोनों बहुएं रहेंगी साथ। लो हो गई नेताजी की आखिरी मनोकामना पूरी, छोटे बेटे ने किया ऐलान। मुलायम के कुनबे के मुखिया बने अखिलेश यादव, चाचा शिवपाल देंगे सहारा। नेताजी की दोनों बहुएं अब राजनीति में मचाएंगी गदर, टेंशन में विरोधी। धरती पुत्र मुलायम सिंह की दुनिया से जाने के बाद उनकी एक मनोकामना पूरी होती दिखाई दे रही है, जिसकी चर्चा काफी तेजी से हो रही है। और ये मनोकामना कोई ऐसी वैसी नहीं, इसके लिए बाकायदा मुलायम सिंह यादव ने कई बार प्रयास किया, लेकिन अपनी जिंदगी में उनका ये प्रयास असफल रहा। आप सबको पता है कि मुलायम सिंह यादव अपने परिवार को इकट्ठा करके रखना चाहते थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मुलायम यादव का कुनबा कई टुकड़ों में बट गया। खुद मुलायम सिंह की बहू अपर्णा यादव अपने परिवार की राजनीतिक पार्टी सपा का दामन छोड़कर भाजपा में चली गई, तो वहीं चाचा शिवपाल यादव ने भी अखिलेश यादव का साथ नहीं दिया। चाचा भतीजे का विवाद कई बार मीडिया के सामने आया और फिर अखिलेश यादव की एक सफल प्रयास से शिवपाल सिंह यादव एक हुए, लेकिन अपनी पार्टी का विलय नहीं किया, बल्कि पार्टी का गठबंधन करके चुनावी जंग में अखिलेश का साथ दिया। लेकिन मुलायम सिंह की अस्थि विसर्जन के दौरान उनकी एक मनोकामना पूरी होती दिखाई दे रही है। दरअसल जल्दी आपको मुलायम सिंह यादव की दोनों बहुएं एक मंच पर दिखाई देंगी, चाहे वो राजनीतिक मंच हो या पारिवारिक। अपर्णा सिंह यादव बीजेपी से राजनीति कर रही हैं, तो, तो वहीं डिंपल यादव गाहे बगाहे सपा की स्टार प्रचारक बनकर पार्टी को मजबूत करती रहती हैं। लेकिन इस बीच सपा की विपक्षी समूह के लिए एक बेहद दुखद खबर सामने आई, क्योंकि अखिलेश के भाई प्रतीक यादव ने पिता के अस्थि विसर्जन के दौरान मीडिया से बातचीत में इस बात को खुलकर कह दिया है कि अखिलेश यादव ही परिवार की बागडोर संभालेंगे। दरअसल मीडिया ने पूछा कि मुलायम सिंह के जाने के बाद अब इस पार्टी की बागडोर किसके हाथ में होगी। इस जवाब में उनके भाई प्रतीक यादव ने कहा, भैया अखिलेश यादव जी राजनीति करते हैं तो पिता की विरासत को वही संभालेंगे। जिसके बाद ये कयास लगाया जा रहा है अपर्णा सिंह यादव की सपा में वापसी होना तय है, क्योंकि उनके पति प्रतीक यादव ने अखिलेश यादव को आगे बढ़ाने के लिए एक बड़ा संदेश दिया। कुल मिलाकर अब मुलायम कुनबा एक होकर चुनावी जंग में विपक्षियों का खुलकर मुकाबला करेगा। इसकी शुरुआत होगी मात्र पाँच से छह महीने के अंदर, जब सैफई में मुलायम सिंह की खाली सीट पर अखिलेश यादव के कुनबे से कोई प्रत्याशी चुनाव मैदान में आएगा। बात सैफई की हो रही है तो सबसे पहले वहां से चुनाव लड़ने की संभावना शिवपाल सिंह यादव की हो रही है और दूसरे नंबर पर अखिलेश के चचेरे भाई और मुलायम सिंह के चहेते धर्मेंद्र यादव हो सकते हैं, क्योंकि धर्मेंद्र यादव को मुलायम सिंह से बेहद लगाव था, जिसकी कई तस्वीरें आपने मुलायम सिंह के निधन के बाद देखी होंगी।